हेलो दोस्तों, welcome to the third video of career guidance video series. दोस्तों, मैंने आपके लिए इस सीरीज़ में ऑलरेडी दो video बना रखा है, जिसमें सबसे पहले हमने डिस्कस किया था कि 12th के बाद आपके पास कितने सारे करियर ऑप्शंस होते हैं। दूसरे video में हमने डिस्कस किया था बीबीए वर्सेस बीकॉम के बारे में, और इस video में हम डिस्कस करेंगे BA के बारे में। देखिए, BA के बारे में कुछ भी बताने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि BA कोई भी स्ट्रीम का बच्चा कर सकता है, चाहे वो साइंस का हो, कॉमर्स का हो या फिर आर्ट्स का हो। हम इस video में BA के बारे में सब कुछ डिटेल में जानेंगे, ए टू जेड जितना भी होता है सब कुछ हम BA के बारे में इस video में जानने वाले हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले हम थोड़ा बेसिक नॉलेज ले लेते हैं कि BA क्या है। तो देखिए, BA का फुल फॉर्म होता है बैचलर ऑफ आर्ट्स, ठीक है। ये एक यूजी डिग्री है। यूजी डिग्री का मतलब होता है अंडर ग्रेजुएट डिग्री है। एक बार आप BA कर लेते हैं फिर आपको लोग अंडर ग्रेजुएट कहने लगेंगे, ठीक है, यानी कि आप ग्रेजुएट हो जाओगे। मोस्टली तो इसे 12th आर्ट्स के बच्चे करते हैं, लेकिन कोई भी इसे कर सकता है। दूसरा, इसका जो लेवल है वो बहुत इजी है, मतलब कि BA काफ़ी इजी होता है, इसे आप इजीली कर सकते हो। थोड़ा सा भी टाइम अगर आप पढ़ने में दोगे तो भी BA आप इजीली कर सकते हो, फेल होने का इसमें चांस ही नहीं होता है। तीसरा, ये कितने साल का होता है? तो ये होता है तीन साल का, यानी कि ये थ्री ईयर का कोर्स है। आगे बढ़ते हैं। अब अगर आपको BA में एडमिशन लेना है तो आप कैसे लोगे? तो देखो, बहुत सारे कॉलेजेस में मेरिट बेस्ड एडमिशन होता है। मेरिट बेस्ड का क्या मतलब है? आपके 12th के मार्क्स के हिसाब से आपका एडमिशन होता है बहुत सारे कॉलेजेस में, ठीक है। मोस्टली सारे कॉलेजेस में कैसे एडमिशन होता है BA के लिए? मेरिट बेस्ड, मतलब कि आपके 12th के मार्क्स देखे जाते हैं। अब ज़्यादा मार्क्स भी नहीं चाहिए BA के लिए, लेकिन आपके 12th के ही मार्क्स देखे जाते हैं। बहुत ही कम ऐसे कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ है जो कि एंट्रेंस एग्ज़ाम रखते हैं BA के लिए, ठीक है। बहुत ही कम ऐसे कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज़ हैं, बाकी आपको हर जगह मेरिट बेस्ड ही एडमिशन मिलेगा। बात करें BA की फ़ीस की, तो BA की फ़ीस बहुत कम है और यही BA का एक प्लस पॉइंट है कि यहाँ की जो फ़ीस है वो बहुत कम है। देखिए, अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से BA करते हैं तो आपको ये टेन थाउजेंड के अंडर में ही हो जाएगा। दस हज़ार के अंदर अंदर आपका BA हो जाएगा अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से करते हैं तो। अगर आप प्राइवेट कॉलेज से करते हैं देन आपका पंद्रह से बीस हज़ार में हो सकता है, ठीक है। पंद्रह से बीस हज़ार में आपका इजीली हो जाएगा बीए। बीए ज़्यादा महंगा नहीं होता है, वो डिपेंड करता है, अगर वो बहुत हाई फाई कॉलेज या यूनिवर्सिटी हो तो बीस हज़ार के भी ऊपर लग सकता है, लेकिन मोस्टली आपकी यही फ़ीस रहने वाली है, पंद्रह से बीस हज़ार। बात करें एलिजिबिलिटी की तो देखिए 12th पास चाहिए बस। अगर आपने 12th पास कर लिया है, चाहे आप कोई भी स्ट्रीम के हो, मैटर नहीं करता है, आप बीए कर सकते हो। बढ़ते हैं आगे। अब देखिए जब आप बीए करते हैं तो आपके पास दो ऑप्शन होता है, या तो आप बीए कीजिए, नहीं तो आप BA honors कीजिए। इसके बीच का फ़र्क समझ लीजिए। बीए में क्या होता है, आपको यूजुअली सिंपल सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं, जैसे कि history, geography, political science, psychology, sociology, economics, English, Hindi, ये सब पढ़ाया जाता है, ठीक है, बीए में। BA honors में क्या होता है, शुरुआत में तो आपको यही सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाएंगे, लेकिन उसके बाद आपको किसी एक सब्जेक्ट के अंदर डीप नॉलेज दिया जाएगा। फॉर एग्जांपल आप कर रहे हैं BA honors हिस्ट्री से, तो क्या होगा, शुरू शुरू में आपको सब कुछ थोड़ा बहुत पढ़ाया जाता है ताकि आपको नॉलेज हो जाए। उसके बाद आपको सिर्फ हिस्ट्री में deep deep and deep knowledge दिया जाएगा। अगर आप BA honors कर रहे हो इकोनॉमिक्स से, तो आपको इकोनॉमिक्स का डीप नॉलेज दिया जाएगा, ठीक है। BA honors का करने का यही फ़ायदा है कि आप किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में एक्सपर्ट हो जाते हो, पर्टिकुलर सब्जेक्ट का आपको स्पेशलाइजेशन मिल जाता है। क्लियर? ये फ़र्क होता है बीए और BA honors में, एंड BA honors ही अच्छा होता है एज़ कंपेयर टू बीए। बाकी आप सिंपल बीए भी कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए बीए का प्लस पॉइंट हम देख लेते हैं, इसका सबसे बड़ा बेनिफिट तो फ़ीस कम है, बीए की फ़ीस बहुत कम है, इजीली अफोर्डेबल है, कोई भी बीए कर सकता है। लेकिन आप चाहे तो इसकी सैलरी बहुत हाई हो सकती है। बीए के बाद आप कर सकते हैं MA, that is master of arts. आप एमए कर सकते हैं, फिर आप कहीं जॉब कर सकते हैं। अब क्योंकि आपने बीए प्लस एमए किया है तो आपको अच्छी खासी सैलरी मिल जाएगी। बीए के बाद आप कर सकते हैं एलएलबी, ठीक है। एलएलबी करने के बाद आप बन सकते हैं लॉयर। इनफैक्ट आगे जाकर आप जज भी बन सकते हैं अगर आप एलएलबी करते हैं तो। बीए और एलएलबी आप साथ में भी कर सकते हैं 12th के बाद, जिसे हम इंटीग्रेटेड कोर्स कहते हैं। बीए एलएलबी हो गया, बीकॉम एलएलबी हो गया, ये सब हम कर सकते हैं। इसे इंटीग्रेटेड कोर्स बोला जाता है। इसके ऊपर हम video आपके लिए लेकर आएंगे, लेकिन अभी के लिए आप ये समझ लीजिए कि बीए के बाद आप एलएलबी भी कर सकते हैं। बीए के बाद बीएड भी करा जा सकता है, जिससे हम टीचर या प्रोफेसर बन सकते हैं।
आप बीए करने के बाद सिविल सर्विसेज की तैयारी भी कर सकते हो, इनफैक्ट साथ में तैयारी कर सकते हो, जिससे आप I A S, I P S, I A A S भी बन सकते हो, ठीक है। एंड उनकी सैलरी बहुत बहुत हाई होगी। आप यूपीएससी के एग्ज़ाम के प्रिपरेशन कर सकते हो, बैंक पीओ, बैंक क्लर्क के लिए भी आप प्रिपेयर कर सकते हो अगर आप बीए कर लेते हो तो। और उसके बाद अगर आप इन सब एग्ज़ाम्स में सिलेक्ट हो गए तो आपकी जो सैलरी होगी वो बहुत बहुत हाई होगी। अभी थोड़ा और इसका बेनिफिट हम समझ लेते हैं। देखिए, आप एक राइटर भी बन सकते हैं बीए करने के बाद, आप ब्रॉडकास्टिंग के फील्ड में भी अपना करियर बना सकते हैं। अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप पोएट भी बन सकते हैं बीए के बाद, आप फिल्म के फील्ड में भी जा सकते हैं, ठीक है। एंड अगर आपको जर्नलिज्म में इंटरेस्ट है तो आप बीए के बाद जर्नलिज्म भी कर सकते हैं। इनफैक्ट ये एक बहुत अच्छा करियर ऑप्शन है। इन सब के बारे में हम डिटेल में भी वीडियोस लेकर आएंगे। सो I guess सब कुछ क्लियर हो गया है। इतना ही था बीए के बारे में। Thank you so much for giving your valuable time. अगर आपको कुछ समझ आया है, नॉलेज मिला है, नया सीखने मिला है तो लाइक करें इस वीडियो को और डू कमेंट. आपके दिमाग में जो भी है कि इस पर वीडियो आना चाहिए कमेंट कर दीजिए, बिकॉज मैं आपके कमेंट पढ़ती हूँ एंड वहाँ से ही मैं वीडियो लेके आती हूँ आपके लिए। और अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं इस चैनल पर तो do subscribe. Thank you so much. मैं मिलूँगी आपसे एक अगली वीडियो में। Till then bye bye, tata and आउजू।